नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel focus on study पर। आज की वीडियो का विषय है bulb का आविष्कार। कौन से महान वैज्ञानिक ने bulb का आविष्कार किया था? हमें bulb किस प्रकार प्राप्त हुआ, कितनी कठिनाई के बाद प्राप्त हुआ? तो दोस्तों, अगर bulb के बारे में आप जानना चाहते हैं, bulb के बारे में आप पढ़ना चाहते हैं, तो आइए हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक। bulb के आविष्कार होने से पहले एक ऐसा भी समय था जब लोग रोशनी के लिए दिए, मोमबत्ती का इस्तेमाल किया करते थे। लेकिन इस प्रकार की चीज़ों का अगर सही तरीके से इस्तेमाल नहीं किया गया था तो बहुत सी दुर्घटनाएं हो जाती थी। वहीं इसके अलावा इनका रख रखाव भी उतना आसान नहीं था। लेकिन जब Thomas alwa Edison ने bulb का आविष्कार कर दिया, तब मानो पूरे विश्व का चित्र ही बदल गया हो। अब लोगों को अंधेरे से और डरने की कोई जरूरत नहीं पड़ती थी। साथ ही हमें घर के अलावा बाहर भी bulb का इस्तेमाल करने लगे थे। तो आज इस आर्टिकल में हम ये जानेंगे कि आखिर bulb का आविष्कार किसने किया था और कब किया था। वहीं इसके अलावा भी कुछ जरूरी के विषय में चर्चा करेंगे। तो भाई दोस्तों, शुरू करते हैं। bulb क्या है? अगर कोई आपसे पूछे तो bulb क्या है, तो दोस्तों आप क्या कहोगे? bulb असल में एक ऐसा उपकरण है जो कि रोशनी प्रदान करता है, यदि उसे विद्युत से जोड़ दिया जाए तब। अब आपको करंट जहां जहां भी मिलेगी वहीं आप इस bulb का इस्तेमाल कर सकते हैं। bulb में एक तार होता है और जब उसके माध्यम से विद्युत प्रवाह किया जाता है तब वो गर्म हो जाता है और रोशनी प्रदान करता है। अब बिजली के bulb का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों आपके मन में क्वेश्चन आता है कि बिजली के bulb का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों बिजली के bulb का आविष्कार Thomas alwa Edison जी ने किया था। एडिसन उस समय के एक जाने माने वैज्ञानिक थे। अब दोस्तों बात आती है light bulb का आविष्कार किसने किया था? तो bulb का आविष्कार सन अठारह या हम कह सकते हैं 1879 में किया गया था। bulb का आविष्कार 1879 में किया गया था।
bulb का आविष्कार कैसे हुआ? आपके मन में ये भी टॉपिक आता है कि bulb का आविष्कार किस प्रकार से हुआ या कैसे हुआ। तो जब आप लोगों को ये मालूम हो गया है कि bulb का आविष्कार किसने किया और कब किया, तो ऐसे में अब बारी आती है ये जानने की कि आखिर इन सभी चीजों के पीछे की कहानी क्या है। विद्युत के इस्तेमाल से रोशनी पैदा करने का विचार सबसे पहले इंग्लिश केमिस्ट हम्फरी डेवी ने मन में आया था। इस बात को लगभग 200 वर्षों से भी ज़्यादा हो चुके हैं। उन्होंने ही सबसे पहले ये दिखाया था कि जब विद्युत के तारों के माध्यम से विद्युत या बिजली प्रवाह किया जाए तब वो तार गर्म होकर रोशनी प्रदान करती है। वहीं उनके द्वारा तैयार की गई पहले जमाने के उपकरण कुछ घंटे तक ही जल पाते थे, लेकिन थॉमस एडिसन को bulb के आविष्कार करने का पूरा श्रेय जाता है, क्योंकि उन्होंने सन 1879 को ही कार्बन फिलामेंट light bulb का पूरी दुनिया में पेश किया था। एडिसन जी के दिमाग में एक ऐसी तोड़ निकाली थी जिसमें वो टिन कार्बन फिलामेंट के साथ बेहतर डिजाइन का इस्तेमाल कर, किया करते थे, जिसमें कि बेहतर वैक्यूम्स का इस्तेमाल किया गया था, जो कि आगे चलकर दोनों तरह से सफल हो गया और अंत में light bulb बनकर तैयार हो गया था। क्या सच में एडिसन जी ने ही bulb का आविष्कार किया था? अगर दोस्तों आपके मन में आता है कि क्या एडिसन ने ही bulb का आविष्कार किया था, तो इस सवाल का जवाब है हाँ। मतलब कि जैसे जितने भी बड़े आविष्कार आज तक हुए हैं इतिहास में, उनमें सभी लोगों का थोड़ा-थोड़ा हाथ रहा है। ठीक ऐसे ही मॉडर्न light bulb का आविष्कार भी असल में एक मिलित कोशिश है बहुत से लोगों की। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि करीब 20 से भी ज़्यादा इन्वेंटर्स ने light bulb का डिजाइन एडिसन जी से पहले तैयार कर लिया था, लेकिन इस बात से भी कोई मना नहीं कर सकता है कि थॉमस एडिसन जी का योगदान सबसे ज़्यादा है। light bulb के एवोल्यूशन से लेकर उसे कॉमर्शियल प्रोडक्शन तक, ऐसा इसलिए क्योंकि वो ही ऐसे एकमात्र वैज्ञानिक थे जिन्होंने एक पहला कॉमर्शियल प्रोटिकल bulb तैयार किया गया था।
वहीं बाकी के पहले लोगों के डिजाइन में काफ़ी गलतियां थीं जिसमें वो सफल नहीं हो सके। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी यह बात bulb का आविष्कार किसने किया जरूर पसंद आई होगी। मेरी हमेशा से यही कोशिश रही है कि रीडर्स को light bulb के बारे में किस प्रकार बताया जाए। ये आपको मेरी एक कहानी कैसी लगी दोस्तों? अगर आपको ये कहानी पसंद आती है तो वीडियो को like, channel focus on study को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। Thanks, thanks for watching, thank you.